Hello friends, welcome back to our YouTube channel G K with me. तो आज के इस क्लास में हम पढ़ना शुरू करेंगे ईवीएस का हमारा नेक्स्ट टॉपिक। ये क्लास आपकी ईवीएस की लास्ट क्लास रहने वाली है। इसके बाद मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक करा दूंगी और वो सारे आपको एक ही क्लास में अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, जो मैंने एक्स्ट्रा पीडीएफ शेयर की थी आप सबके साथ में, उसमें कुछ टॉपिक थे, लेकिन जिस पीडीएफ में से मैं कराऊंगी उसमें ना कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स है जो मैं आपको कराने वाली हूँ। तीन क्लासेस जो है वो मैं आपको पहले करा चुकी हूँ, वो अगर किसी ने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट चेक कर लेना। प्लेलिस्ट में आपको वो तीन क्लासेस जो हैं ईवीएस की वो मिल जाएंगी, वो आप जरूर देख लीजिएगा। उसमें मैंने जैसे ग्लोबल वार्मिंग हो गया, एसिड रेन हो गया, ठीक है, एटमॉस्फेयर हो गया, ये सारा करा रखा है और वो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको करके जाना है। आपको सिर्फ ये ये नहीं पढ़ना, वो वाले टॉपिक भी पढ़ने हैं। ठीक है, तो वो टॉपिक आपको जरूर से जरूर पढ़ लेना है। इसके बाद मैं आपको इकोसिस्टम का टॉपिक कराऊंगी, कुछ डिजीज का टॉपिक कराऊंगी जिसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी कि आपका सिलेबस जो है वो रहे ना, जितनी कोशिश की जाएगी आपका सिलेबस कंप्लीट कराने की मैं पूरी कोशिश करूंगी। अब जितना आपके एग्जाम में आपके सिलेबस में दिया गया था वो सारा का सारा सिलेबस तो मैंने आपको करा दिया है, बस पेडागोजी रहती है, पेडागोजी की मैराथन आपको संडे को देखने को मिल जाएगी। इसके साथ साथ जैसे अब यहाँ पर अब मैंने आपको बताया था कि कल की क्लास में ना हमने प्लांट्स का टॉपिक पढ़ा था, लेकिन आज की जो हमारी क्लास है उसमें हम न्यूट्रिशन का टॉपिक पढ़ेंगे। इसके साथ साथ आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक पढ़ेंगे। ये भी आपके सिलेबस में नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी मैंने इसको ऐड कर दिया है क्योंकि ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कन्वेंशन एटसेट्रा भी मैंने आपको करा दिए थे उन क्लासेस में, तो उन क्लासेस को जरूर देख लेना, आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहने वाली है वो क्लासेस। प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, बाद में मुझे मत कहना कि मैंने कराया नहीं या ये वो, मुझे मुझे मत कहना क्योंकि मैंने वो करा रखा है आपको। ठीक है, तो वो आपको कराया हुआ है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप जाइए और उन क्लासेस को चेक कीजिए और वो वाली क्लासेस देखिए क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल क्लासेस है। ठीक है ना, तो वो आपको देखनी ही देखनी है। और अगर आपको ईवीएस के नोट्स चाहिए तो आप मुझे ऊपर दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ये जो नोट्स आपको फिफ्टी वन रुपीज़ में अवेलेबल हो जाएंगे। इसके बाद हम बात कर लेते हैं न्यूट्रिशन की। न्यूट्रिशन कल की क्लास मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया था, लेकिन अब हम स्टार्टिंग से ही पढ़ लेते हैं। न्यूट्रिशन क्या होता है? जो भोजन से पोषण पोषण तत्वों को ग्रहण करना, यानी कि जैसे आपको फूड से अलग अलग पोषक तत्व मिलते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, प्रोटीन मिल रहा है, मिनरल्स मिल रहे हैं, आयरन मिल रहा है, कोबाल्ट मिल रहा है, तो ये सारे के सारे क्या करते हैं, ये हमारे ये न्यूट्रिशन ही होते हैं जो हमें किसी न किसी फूड से प्राप्त हो रहे हैं। इसके बाद माल न्यूट्रिशन मैंने आपको बताया था, कुपोषण, जैसे हमारे शरीर में इन न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, कहीं ना कहीं आपने देखा होगा आयरन की कमी हो गई किसी को, किसी को कैल्शियम की कमी हो गई, ठीक है, तो ये जितने भी आपके मिनरल्स हैं, पोषक तत्व हैं, उनकी कमी से आपकी बॉडी में क्या हो जाता है, माल न्यूट्रिशन हो जाता है।
इसके बाद मैंने कुछ टाइप बताए थे न्यूट्रिशन के, जैसे कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, विटामिन है, फैट है, वाटर है और मिनरल है। तो ये कुछ टाइप्स के क्या थे, न्यूट्रिएंट्स थे, जिनके बारे में आज की इस क्लास में हम डिटेल के साथ में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले या कार्बोहाइड्रेट लिखा है, तो अगर आपसे कार्बोहाइड्रेट के बारे में पूछा जाता है तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर होता है, यानी कि अगर आपको तुरंत एनर्जी की जरूरत है तो कार्बोहाइड्रेट उसमें हेल्प करता है। जैसे ग्लूकोज है, ग्लूकोज आपको पता होगा कि आपकी जब एनर्जी लेवल डाउन होता है तो डॉक्टर्स क्या कहते हैं कि आप क्या करें, वाटर में, पानी में ग्लूकोज ऐड करके पिया कीजिए, इससे आपको आप क्या रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे। तो वो कार्बोहाइड्रेट ही होता है उसमें। तो कार्बोहाइड्रेट क्या है, इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर है, यानी कि इससे हमें तुरंत ही क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है। इसका फॉर्मूला है C six H twelve O six, ये ग्लूकोज है, इसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। अब कार्बन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर कार्बन के छह मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन की बात करेंगे तो हाइड्रोजन के बारह मॉलिक्यूल है, ऑक्सीजन की बात करते हैं तो ऑक्सीजन के फिर से यहाँ छह मॉलिक्यूल है। अब यहाँ पर इनका रेशियो अगर पूछा जाता है तो इनका रेशियो होगा one ratio two ratio one. तो यहाँ पर क्या है, कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मूला है सी सिक्स, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है C six H twelve O six. इसके अगर रेशियो की बात करेगा तो यहाँ पर रेशियो जो है वो six ratio twelve ratio one, यानी कि one ratio two ratio one हो जाएगा। ठीक है, तो ये याद रख लेना है। अब यहाँ पर इंसुलिन लिखा है, ये हार्मोन हार्मोन होता है एक तरीके का, पेनक्रियाज से निकलता है। अगर मान लो हमारी बॉडी में इंसुलिन की कमी हो जाती है तो इंसुलिन की कमी से क्या हो जाता है, हमें डायबिटीज हो जाती है। आपको पता होना चाहिए जिन भी लोगों को डायबिटीज होता है उनको ना इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है ताकि उनकी बॉडी में इंसुलिन जो है वो कंट्रोल में आ जाए। तो इंसुलिन क्या होता है, एक हार्मोन होता है जो पेनक्रियाज से निकलता है, इसकी कमी से हमारी बॉडी में डायबिटीज हो जाता है। तो यहाँ पर ये याद रख लेना है आपको, ये आपका इंपॉर्टेंट है। कार्बोहाइड्रेट अगर पूछे आपसे इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर कौन है तो आपको क्या टिक करना है, कार्बोहाइड्रेट है। अब यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट के कुछ सोर्सेस हैं जिनसे हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, जैसे गेहूं है, गेहूं कार्बोहाइड्रेट होता है गेहूं में। चावल है, क्योंकि हम गेहूं की रोटी खाते हैं, रोटी खाने के बाद हमें एनर्जी मिलती है। चावल है, चावल में कार्बोहाइड्रेट होता है, मक्का में कार्बोहाइड्रेट है, केला, आलू, शहद, ये सब किसके एग्जाम्पल है, इनमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अगर हम सबसे मीठी शुगर की बात करें तो फ्रैक्टोज जो है, इसको शहद शहद जो है वो सबसे मीठा शुगर होता है, इसी का जो रासायनिक नाम है वो क्या है, फ्रैक्टोज होता है। तो ये याद रख लेना है, सबसे मीठी शुगर कौन सी होती है, फ्रैक्टोज होती है, जैसे शहद के नाम से जानते हैं। तो अभी ये था आपका कार्बोहाइड्रेट जो इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर है, C six H twelve O six इसका फॉर्मूला है। रेशो की बात करेंगे तो one ratio two ratio one इसका फॉर्मूला है। इंसुलिन जो है वो पेनक्रियाज से निकलता है और ये क्या है, इसकी कमी से हमें डायबिटीज हो जाती है। ये किस किस में पाया जाता है, गेहूं में पाया जाता है, चावल में, मक्का में, केला में, आलू और शहद में। सबसे मीठी शुगर की बात करें तो फ्रैक्टोज जो है वो सबसे मीठी शुगर है। अब हम नेक्स्ट पर चलते हैं प्रोटीन।
प्रोटीन जो होता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रोटीन बॉडी बिल्डिंग फूड कहा जाता है और ये ना एमिनो एसिड से बनता है। तो यहाँ पर जैसे कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है और ऑक्सीजन है, इन सब से मिलकर क्या बनता है, प्रोटीन का निर्माण होता है। तो इनसे क्या होगा, प्रोटीन का निर्माण होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बच्चों के लिए ना बहुत जरूरी होता है और नाइट्रोजन युक्त होता है। तो प्रोटीन में सबसे ज्यादा क्या पाया जाएगा, ये नाइट्रोजन पाया जाएगा और एमिनो एसिड से मिलकर बनता है, ये एमिनो एसिड नाइट्रोजन से मिलकर बनते हैं। इसके बाद अगर हम इसके सोर्सेस की बात कर ले, प्रोटीन के सोर्सेस की, कि प्रोटीन किस किस में पाया जाता है, तो प्रोटीन सोयाबीन में होता है, दालों में होता है, दूध में, अंडे में, मांस में, इन जितने भी ये प्रोडक्ट है, जैसे मिल्क के जो प्रोडक्ट हैं उनमें प्रोटीन होता है, सोयाबीन में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है आपको पता है, दालों में प्रोटीन होता है, दूध में, अंडे में, मांस में, इन सब में प्रोटीन पाया जाता है। अगर मान लो किसी में प्रोटीन की कमी हो जाती है तो प्रोटीन की कमी होने से उसे एक डिजीज हो जाती है जिसका नाम है क्वाशिक्योर, ठीक है। इसका नाम क्या है, क्वाशिक्योर। ये छोटे बच्चों को पढ़ाती हूँ बुक ई वी एस की, तो उसमें उन डिजीज की फोटोज भी दी गई हैं अलग अलग, ऐसे ये ये वाली डिजीज है, एक ये वाली डिजीज है, किसी में किसी बच्चे के पैर हाथ बहुत वीक हो जाते हैं, किसी में उसका पेट बहुत ज्यादा निकल जाता है, तो ऐसे वो सारी डिजीज बताई गई हैं कि ये इस प्रकार से ये डिजीज हो जाती है इनकी कमी से। तो प्रोटीन की कमी से यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्वाशिकोर डिजीज हो जाएगी। अगर मान लो प्रोटीन की अधिकता है तो अधिकता होने से क्या हो जाता है, एक डिजीज होती है जिसे ऑस्टियोपोरोसिस कहा जाता है, ठीक है। तो ऑस्टियोपोरोसिस, तो प्रोटीन की अगर मान लो बहुत ज्यादा मात्रा हो गई है तो इसके इससे डिजीज होगी ऑस्टियोपोरोसिस, और अगर मान लो प्रोटीन की कमी है तो इससे क्वाशिकोर डिजीज हो जाता है। तो ये आपका प्रोटीन से रिलेटेड है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट हो गया है, यहाँ पर प्रोटीन हो गया है। इसके बाद अगर हम विटामिन की बात करते हैं तो विटामिन जो है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, यानी कि कार्बनिक पदार्थ होता है। इसकी खोज की बात की जाए तो उन्नीस सौ ग्यारह में इसकी खोज किसने की थी, कैशमीर फंक ने की थी। इसके फंक्शंस जो है, विटामिन क्या काम करता है, हमारी जितनी भी रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ाने का काम कौन करता है, प्रोटीन करता है, सॉरी विटामिन करता है, ठीक है। अब यहाँ पर टाइप्स ऑफ विटामिन की अगर हम बात करते हैं कि कितने टाइप के हमारे पास विटामिन होते हैं, तो हमारे पास में टू टाइप्स के विटामिन होते हैं, जिसमें से एक फैट सोल्यूबल होता है और एक वाटर सोल्यूबल होता है। तो यहाँ पर जो फैट सोल्यूबल है और वाटर सोल्यूबल है, इनके एग्जाम्पल लिखे हैं मैंने। फैट सोल्यूबल अगर विटामिन की बात करेंगे तो यहाँ पर ए है, विटामिन डी है और विटामिन के है। ये सभी किसमें डिसोल्व होते हैं, फैट में डिसोल्व होते हैं। और वाटर डिसोल्व की बात करेंगे तो विटामिन बी और सी किसमें घुलनशील है, वाटर में घुलनशील है। यहाँ पर अब कुछ डिजीज लिखी हैं, जैसे विटामिन ए की कमी से क्या होता है, बी की कमी से क्या होता है। तो विटामिन ए जो है इसके साइंटिफिक नेम की अगर बात करें तो विटामिन ए का जो नाम है वो क्या होता है, रेटिनोल। अब आपसे एग्जाम में दे देगा और पूछेगा कि बताइए रेटिनोल जो है वो कौन से विटामिन का साइंटिफिक नेम है, तो आप क्या टिक करेंगे यहाँ पर, रेटिनोल जो है ये विटामिन ए का नेम है। इसकी कमी से क्या हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, यानी कि जैसे जैसे अंधेरा होता जाएगा इंसान को दिखना बंद होता जाएगा। तो विटामिन ए की कमी से क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होती है। इसके सोर्सेस जो हैं, यानी कि जो विटामिन है वो किस किस में पाया जाएगा, गाजर में पाया जाता है, दूध में होता है, पालक में होता है, साथ साथ गुड़ में भी पाया जाता है, जैगरी बोलते हैं उसे, तो जैगरी में भी विटामिन ए होता है। तो विटामिन ए के सोर्सेस क्या क्या है यहाँ पर, गाजर है, दूध है और पालक है, ठीक है, इसके साथ साथ गुड़ भी है। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या है, रेटिनोल है। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं, इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है या फिर अंधता भी कह सकते हैं। तो नाइट ब्लाइंडनेस होती है, जैसे रात होती जाएगी इंसान को दिखना क्या होता जाएगा, बंद होता जाएगा। तो ये प्रॉब्लम होती है बहुत से लोगों में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं विटामिन बी वन की। अब विटामिन बी वन जो है इसके साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करते हैं तो इसका साइंटिफिक जो नेम है उसका नाम है थायामीन। थायामीन जो है इसकी कमी से हो जाता है आपको बेरी बेरी रोग होता है। तो विटामिन बी वन की कमी से कौन सी डिजीज होती है, बेरी बेरी डिजीज होती है, ठीक है। तो इसका नाम साइंटिफिक नेम क्या है, थायामीन इसका साइंटिफिक नेम है। अगर हम विटामिन बी टू की बात करते हैं तो इसका नाम राइबोफ्लेविन होता है। तो बी टू का नाम क्या है, राइबोफ्लेविन है। बी थ्री की बात करेंगे तो नायासिन है, इसकी कमी से डायरिया हो जाता है। बी फाइव की बात करते हैं तो पैथोनिक डिजीज हो जाती है, इससे ब्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। अगर हम विटामिन बी सिक्स की बात करते हैं तो इससे पायराडोक्सिन यानी कि एनीमिया हो जाता है। और बी सेवन की बात करते हैं तो इससे बायोटीन डिजीज होती है, जैसे डर्मेटिसिस स्किन डिजीज, ठीक है। तो यहाँ पर बी सेवन जो है बायोटीन यानी कि डर्मेटिसिस होता है इससे। बी नाइन का नाम है फैलिक एसिड, बी नाइन को कहा जाता है, एनीमिया हो जाता है इसकी कमी से। तो यहाँ पर कुछ ये आपको विटामिन है जो याद रखने हैं। बी टू जो है वो क्या होता है, बी वन जो है वो बेरी बेरी होता है, उसका नाम क्या है, थायमिन है। बी टू राइबोफ्लेविन है। बी थ्री की बात करेंगे तो नायासिन, बी फाइव जो है वो पैथोनिक एसिड है, बी सिक्स जो है वो थायराडोक्सिन है, बी सेवन बायोटीन है और बी नाइन फैलिक एसिड है। अब हम बात कर लेते हैं विटामिन सी की। विटामिन सी का साइंटिफिक नेम जो होता है वो एग्जोर्बिक एसिड होता है और इसकी कमी से ना स्कर्वी डिजीज हो जाती है, स्कर्वी डिजीज, ठीक है। तो ये याद रखना है, विटामिन सी से क्या होता है, स्कर्वी डिजीज हो जाता है, ये खट्टे फलों में पाया जाता है। विटामिन डी की बात करेंगे तो इससे कैल्सीफेरी हो जाता है। ये क्या होता है, इससे मतलब इसका जो नेम है वो कैल्सीफेरी है। ये रिकेटस, इसकी कमी से क्या होता है, रिकेटस होता है। तो ये कैल्शियम से रिलेटेड है, इसका नाम भी क्या है, कैल्सीफेरी है। इसके बाद विटामिन ई जो है, इसके स्रोत जो है, सबसे बेस्ट स्रोत जो है वो इसका सूर्य का प्रकाश है, सूर्य की लाइट है। तो सूर्य जो विटामिन डी का सबसे बेस्ट स्रोत है। इसकी कमी से क्या हो जाता है, हमें रिकेटस हो जाता है, हमारी जो हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो विटामिन डी की कमी से होती है। विटामिन ई की बात कर लेते हैं तो विटामिन ई का जो नाम है, साइंटिफिक नाम जो है वो क्या है, टोकोफेरल है। इसकी कमी से हमें एनीमिया हो जाता है, ठीक है। तो ये याद रखना है, ई की कमी से क्या होता है, एनीमिया होता है या एनीमिया होता है। विटामिन के जो है इससे जो ब्लीडिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, कई बार जो आपने देखा होगा ब्लड का जो थक्का है वो नहीं जमता, तो विटामिन के की कमी से नहीं जमता है। इसके साथ साथ डायबिटीज जैसी प्रॉब्लम देखने को मिलेंगी, वो भी किससे होती है, विटामिन के की कमी से होती है। तो ये सारा आपको याद रख लेना है, ठीक है। तो ये आपका विटामिन का टॉपिक कंप्लीट हो गया। ये सारे मिनरल से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो सारे मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक जो आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। ये आर्ट एंड कल्चर में जैसे आपको अलग अलग चित्रकलाएं देखने को मिलेंगी, अलग अलग डांस फॉर्म्स देखने को मिलेंगी। तो अब हमारी छोटी सी ही क्लास है, ये ज़्यादा लेंथ ही नहीं रहेगी। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में पेडागोजी कराऊंगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं कला और संस्कृति। इस क्लास को पढ़ लेना अच्छे से क्योंकि ये पेंटिंग्स वगैरह में से भी क्वेश्चन आ जाता है। तो अगर हम कला और संस्कृति कला और संस्कृति की बात करते हैं तो यहाँ मधुबनी, सबसे पहले मैंने लिखा है मधुबनी चित्रकला। मधुबनी पेंटिंग की बात की जाए तो मधुबनी पेंटिंग जो है ये कहाँ की है, बिहार की चित्रकारी है, ठीक है। तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मधुबनी पेंटिंग बिहार की चित्रकारी है। दीवारों तथा आंगन में इसका प्रयोग होता है। देख रहे हैं मधुबनी चित्रकला जो है ये बिहार की चित्रकारी होती है। जैसे दीवारों पर इसका यूज किया जाता है, घर के जो आंगन होते हैं वहां पर इसका यूज किया जाता है। इसमें ना जैसे फूल होता है, कई बार फ्लावर्स के थ्रू इसको बनाया जाता है। इसमें एनिमल्स को भी ड्रॉ किया जाता है, ह्यूमन बीइंग का, पक्षियों का, इन सब के चित्र बनाए जाते हैं। तो मधुबनी चित्रकला में किस किस के चित्र बनते हैं, फूल पत्तियों के, जानवरों के, इंसानों के, एनिमल्स के, इन सब के क्या बनते हैं, चित्र बनाए जाते हैं। और इसमें किसका यूज होता है, चावल का यूज होता है। चित्रों में उभार लाने के लिए किसका यूज किया जाता है, प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया जाता है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो चावल का प्रयोग किसमें करेंगे, चित्र में उभार लाने के लिए किसका यूज करते हैं, प्राकृतिक रंगों का यूज किया जाता है। इसके लिए यहाँ पर हल्दी, नील, फूल, पत्तियां, इनके रस का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वैसे तो ये चावल की पेंटिंग होती है, चावल के रंगों की पेंटिंग होती है, चावल का मिश्रण बनाया जाता है इसमें, उससे पेंटिंग की जाती है। और इसका नाम क्या है, मधुबनी है। कहाँ की है ये, बिहार की पेंटिंग है, बस इतना याद रख लेना। इसके बाद सेकंड है कलमकारी। कलमकारी कहाँ की है, आंध्र प्रदेश की है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश की पेंटिंग का नाम क्या है, चित्रकला का नाम क्या है, कलमकारी। इसको ना मतलब ऐसे घरों की दीवारों पर ना बनाकर किस पर बनाया जाता है, कपड़ों पर बनाया जाता है। तो कलमकारी किस पर बनाई जाती है, कपड़ों पर। और इसमें किसका यूज किया जाएगा, प्राकृतिक रंगों का यूज किया जाता है, प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता है। इसके बाद प्राकृतिक रंगों में जैसे खनिज है और सब्जियां हैं, इनका यूज होता है। तो याद रखना है कलमकारी आंध्र प्रदेश की है और ये किस पर की जाती है, कपड़ों पर की जाती है। मधुबनी पेंटिंग जो होती है, मधुबनी पेंटिंग का जो यूज है वो किया जाता है दीवारों पर और घर के आंगन पर, ठीक है, इतना याद हो गया। इसके बाद पट्टा चित्रकला ओडिशा में और वेस्ट बंगाल पर की जाती है। पट्टा चित्रकला का भी यूज किस पर किया जाता है, कपड़ों पर किया जाता है, ठीक है, तो ये भी याद रख लेना है। इसके बाद है फांड चित्रकला। फांड चित्रकला राजस्थान में की जाती है और इसका यूज भी कपड़ों पर किया जाएगा। अब ये जो फांड चित्रकला है इसकी इंपॉर्टेंट बात ये है, इस पर ना जो बहादुर व्यक्ति होते हैं, यानी कि जो जिन्होंने कुछ ना कुछ ब्रेवरी का काम किया है, उनके कारनामों को प्रदर्शित किया जाता है। तो कपड़ों के ऊपर इसका यूज किया जाएगा। कहाँ की चित्रकला है? राजस्थान की चित्रकला है। और इसका प्रयोग बहादुर व्यक्ति यानी कि जिन्होंने कुछ ना कुछ अच्छा किया होगा, किसी स्तर पर बेस्ट काम किया होगा, उसके लिए यूज किया जाता है। इसके बाद यहाँ पर पढ़ लेते हैं जामदानी बुनाई। जामदानी बुनाई जो है ये कहाँ की है? वेस्ट बंगाल की है। इसमें सितककारी, बनारसी साड़ी, अब यहाँ पर ना सिल्ककारी, कुछ साड़ियों के टाइप लिखे हैं। तो यहाँ पर कुछ साड़ियों के टाइप लिखे हैं, जैसे सिल्ककारी है, बनारसी साड़ी है। ये साड़ी की ये साड़ियाँ कहाँ की है? यू पी बनारस की। आपने सुना होगा बनारसी साड़ी लेकर आएंगे, तो बनारसी मतलब बनारस की साड़ी है और वहीं के नाम पर इसका नाम क्या रखा गया? बनारसी साड़ी रखा गया है। इसके साथ साथ ये कैसे सिल्ककारी साड़ी है। अब यहाँ पर नेक्स्ट बात कर लेते हैं पश्मीना शॉल। ये मैंने आपको बताया था ना, रेबो लोग रेबो लोग रहते हैं लद्दाख के एरिया में, वो जो है मतलब भेड़ बकरियां पालते हैं, उनकी जो भी स्किन होती है उससे शॉल वगैरह बनाते हैं। तो पश्मीना शॉल जो है वो कहाँ की है? जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोग क्या बनाते हैं? पश्मीना शॉल बनाते हैं। इसके बाद वर्ती चित्रकला की बात करते हैं। वर्ली वर्ली चित्रकला है, ये महाराष्ट्र गुजरात की है। तो महाराष्ट्र और गुजरात में कौन सी चित्रकला देखने को मिलेगी? ये इसका नाम है वर्ली चित्रकला। चिकनकारी आप देखेंगे लखनऊ की फेमस, आपने देखा होगा आजकल ना बहुत सारे कपड़े चले हुए हैं जिस पर डिजाइनिंग से होते हैं, छोटे छोटे धागों के ऐसे डिजाइन बनाए गए होते हैं कपड़ों के ऊपर, और उसे हम क्या कहते हैं? चिकनकारी कुर्ती है। तो चिकनकारी जो है वो कहाँ की है? लखनऊ यू पी की है, जो आजकल बहुत ज्यादा फेमस भी है। तो चिकनकारी लखनऊ यू पी। इसके बाद चेरियल स्क्रॉल पेंटिंग जो है, चेरियल कहाँ की है? हैदराबाद की है और तेलंगाना की है। गोंड चित्रकला जो है वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की है। ये गोंड चित्रकला जो है, ये गोंड एक जनजाति भी है जिसके नाम पर इस चित्रकला का नाम रखा गया है। इसके बाद मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है पोचमपल्ली। पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश की है और इसके साथ साथ ना आंध्र प्रदेश की कलमकारी भी है। अभी मैंने आपको बताया था ना कलमकारी, तो पोचमपल्ली और कलमकारी दोनों कहाँ की है? ये आंध्र प्रदेश की है। ठीक है, तो इतना आपको याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने आपको मधुबनी बताया, बिहार की है, कलमकारी आंध्र प्रदेश की है। ठीक है, इसके बाद हमने पढ़ा था फांड चित्रकला राजस्थान की है, जिसका यूज किस पर किया जाता है? ब्रेवरी को दिखाने के लिए इसका यूज होता है। एक पट्टा चित्रकला थी जो वेस्ट बंगाल की साइड में और ओडिशा की साइड में थी। इसके बाद जामदानी जो है, जामदानी वेस्ट बंगाल में है, सिल्ककारी और बनारसी यू पी बनारस की है, पश्मीना शॉल जो है जम्मू कश्मीर लद्दाख की है, वर्ली चित्रकला की बात करेंगे तो महाराष्ट्र गुजरात की है, चिकनकारी की बात करते हैं तो ये लखनऊ यू पी की है, चेरियल स्क्रॉल पेंटिंग जो है हैदराबाद तेलंगाना की है, एम पी छत्तीसगढ़ गोंड चित्रकला के लिए फेमस है, पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश की क्या फेमस है? पोचमपल्ली। ठीक है, अब हम कुछ फेमस डांसेस पढ़ लेते हैं जो ना कई बार एग्जाम में आ जाते हैं। तो यहाँ पर कुछ फेमस डांसेस हैं, जैसे कुचिपुड़ी है, आंध्र प्रदेश के लोगों का डांस क्या है? कुचिपुड़ी है। ठीक है, तो कुचिपुड़ी कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का। अब ना आप इन सब में ना कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि बहुत सारे डांस है और सारे ऐसे साउथ की स्टेट एक जैसी लगती है।
तो इसको याद करने के तरीके बताती जाती हूँ साथ में। कुचिपुड़ी कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। बस याद करने का तरीका है और कुछ नहीं है। तो आप इसको कैसे याद रखेंगे? जो आंध्र प्रदेश यानी जो अंधे लोग हैं वो क्या खाते हैं? पूड़ी खाते हैं। तो बस ये याद करने की ट्रिक्स हैं और कुछ नहीं है। तो अंधे लोग पूड़ी खाएंगे, तो पूड़ी वाला डांस कहाँ जाएगा? आंध्र प्रदेश में जाएगा, ठीक है। तो कुचिपुड़ी कहाँ के लोग खाएंगे? आंध्र प्रदेश के, ठीक है। इसके बाद कथकली की बात कर लेते हैं। तो केरल में क्या है? कथकली। कैसे कथकली है और कैसे ही क्या है? केरल है। तो कथकली केरल। इसके बाद कथक की बात करते हैं तो कथक कहाँ का है? यू पी का है। तो कथक जो छोटे वाला अक्षर है वो कहाँ का है? उत्तर प्रदेश, यानी बड़े अक्षर वाले में जाएगा। तो जो जो ये चार अक्षर वाला कथक है ये किस में जा रहा है? ये उत्तर प्रदेश में, ठीक है। इसके बाद कथकली में चार वर्ड है, लेकिन ये जाएगा किसमें? तीन वाले नाम की स्टेट में, इसका मतलब केरल में। तो कली कहाँ पर है? केरल में। जो भी ये फीमेल जैसे नाम दिखाई देंगे ना, ये किस में जाएंगे? केरल में ही जाएंगे। तो कथकली, कली कहाँ की फेमस है? केरल की, ठीक है। तो करेले की कली है, ऐसे याद रख लेना, करेले की कली है। यू पी का क्या डांस है? कथक डांस है। भारतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का है, ठीक है। तो भारतनाट्यम कहाँ का है? इसमें देखो भारत तय नाम आता है और तय से ये स्टार्ट होता है, तो भारत तय से एंड होता है, तय से स्टार्ट, तो भारत तमिलनाडु। ओडिसी नाम जैसा ही है ओडिशा का। मणिपुरी मणिपुर का। रोफ नृत्य जो है ना ये इंपॉर्टेंट है, ये बच्चों की ई वी एस की बुक में भी दिया गया है। तो रोफ डांस जो है वो कहाँ का है? सबसे अलग है, तो कहाँ जाएगा? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर का डांस क्या है? रोफ है। अब यक्षगान कहाँ का है? कर्नाटक का है, और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो गाना ऐसे लोग ऐसे याद रखना, गाना गाकर क्या करते हैं लोग? नाटक करते हैं। बस याद करने के लिए बता रही हूँ, कभी कोई बुरा मान जाए। तो ये लोग क्या करते हैं? नाटक करते हैं, ठीक है। गाना गाकर क्या करेंगे? नाटक करेंगे। तो यक्षगान, यक्षगान कौन करेगा? नाटक, यानी कि कर्नाटक। इसके बाद आप सभी जानते हैं गरबा, डांडिया, ये सब कहाँ फेमस है? गुजरात में। भांगड़ा गिद्दा पंजाब में। चिराव, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चिराव डांस कहाँ का है? मिजोरम का है। और खुल्लम डांस भी यहीं का है। ये फसल की कटाई वगैरह के बाद में इसको किया जाता है, तो ये कहाँ का डांस हो जाता है? मिजोरम का डांस है। तो ये सारे पॉइंट जो थे वो मैंने आपको बता दिए हैं। ये आपकी यहाँ पर आर्ट एंड कल्चर की क्लास भी जो है वो खत्म हो गई है, ठीक है। तो आपकी जितनी ई वी एस थी ना वो सारी मैंने आपको करा दी है, क्योंकि टाइम भी हमारे पास कम था और कम टाइम में इतना भी अगर हम पढ़ लेते हैं तो भी सफिशिएंट रहेगा। आपको पता है हमारा जब सिलेबस आया उसके बाद हमारे पास वन मंथ का टाइम भी नहीं बचा, ठीक है। तो ऐसे न्यू सिलेबस बनाना, उसको लिखना, फिर सारा का सारा यहाँ आपको प्रोवाइड कराना, उसके साथ साथ मैं पूरी कोशिश करूंगी आपको एक्स्ट्रा भी कराने की, ठीक है। तो जितना भी एक्स्ट्रा होगा वो कल की क्लास में देखने को मिल जाएगा। ऐसे आपका टाइम भी बच जाएगा और आप उसको अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है ना। शायद वो क्लास थोड़ी लेंथी हो जाए लेकिन आपके लिए यूजफुल रहेगी, तो उस क्लास को जरूर देखना। उसमें टाइप ऑफ मैं आपको रिवीजन करा दूंगी, एक तरीके से थ्रो आउट हो जाना उसमें से, तो आपके लिए यूजफुल रहने वाला है। और इसको तो पढ़ना ही पढ़ना है आपको, ठीक है, क्योंकि आपके सिलेबस में दिया गया, अगर सिलेबस में दिया है तो हमें इसको पढ़ना पड़ेगा और कोई हमारे पास ऑप्शन ही नहीं है, तो आप इसको भी पढ़ दीजिएगा।
ठीक है। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो एंड then E V S का सिलेबस आपका मोस्ट ऑफ कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद ओनली पेडागोजी है, पेडागोजी की मैराथन मैं बना दूंगी, उसकी आप टेंशन मत लेना। तो जितना जितना मैंने कहा था मैंने उतना उतना आपको सारा करा दिया है, बस अब क्वेश्चन प्रैक्टिस रह गई है, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस भी एक दो दिन में स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। तो ये आपका एक बार ये वाला सारा का सारा सिस्टम जो है वो खत्म हो गया है थ्योरी वाला। तो अब देखो आपकी थ्योरी जो है वो कंप्लीट हो गई है। तो अब आप इसको जितना मल्टीपल टाइम नोट्स में से रिवाइज कर सकें मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करें। और जो एक्स्ट्रा पी डी एफ थी जो मैंने आपको दी थी वो शायद हाफ वाली दी थी, तो मैं शायद कोशिश करूंगी जो पूरी पी डी एफ है ना वो आपको भेज दूं, ठीक है। तो जिस जिसने पी डी एफ ली थी उनको भेज दूंगी मैं। इसके साथ साथ जो ये मतलब यहाँ पर जो एक्स्ट्रा पी डी एफ है उसमें से जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना वो सारे एक बार हम एक बार थ्रू आउट हो जाएंगे, उसमें से रीड कर लेंगे, तो हमारे लिए यूजफुल भी रहेगा। तो दोनों में ही हम पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो जो ई वी एस मैंने लिखी थी ना वो मेरे Tgt के टाइम की लिखी हुई है और उसमें मैंने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिख रखे हैं, तो उसमें जो लेवल रहने वाला है वो आपके इस पेपर से तो अबव लेवल ही रहेगा। तो वहाँ का जो लेवल है वो अबव लेवल है ई वी एस का, ठीक है ना। तो आप उसको जरूर देख लेना, बट यूजफुल बहुत है, उसमें बेसिक से हाई है और मैं आपको सारा इंपॉर्टेंट कराऊंगी। मुझे पता है कि किस तरीके का आपका पेपर जो है मतलब लेवल क्या रहता है, तो उस लेवल के अकॉर्डिंग मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताती जाऊंगी। तो लास्ट तक बने रहिएगा चैनल के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर नहीं किया तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक चैनल के साथ बने रहें। Thank you, धन्यवाद।